नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल tilak autohub पे। तो आज आपके सामने 2024 की न्यू KTM Duke 250 total तीन कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। प्राइस की बात करें तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही वो है दो लाख चालीस हज़ार छः सौ छियालीस रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत की जानकारी मैं आपको वीडियो के अंत में ज़रूर दूंगा। अगर आप भी 250 लेने वाले हो या लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage कितना देती है, टॉप स्पीड कितने तक जाती है, स्पेसिफिकेशन क्या है, ये सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके की के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे आप इसका की देख सकते हो, कंपनी ने इसमें आपको वेव की प्रोवाइड कराया। तो अब मैं इसे लगा देता हूँ और चलते हैं इसके फ्रंट की ओर। तो सबसे पहले दोस्तों सामने से यहाँ पे आप देख सकते हो हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आपको जगह मिल जाती है और एलईडी वाले यहाँ पे आपको ब्लिंकर्स दिए गए विथ हजार्ड स्विच के साथ। ये आपको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प सेटअप यहाँ पे आपको दिए गए हैं, जिसके ऊपर में आपको लो बीम और नीचे में हाई बीम मिल जाता है और दोनों ओर यहाँ पे आप देख सकते हो ऑरेंज कलर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आप इसका फ्रंट वाला मडगार्ड देख सकते हो जो कि आपको ग्रे कलर का दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों इसके फ्रंट में यहाँ पे आप देख सकते हो डब्ल्यू पी एपेक्स वाले तैंतालीस एम एम के काफ़ी मोटे मोटे U S D upside down U S D fork वाले आपको सस्पेंशन दिए गए हैं। दोनों और कंपनी ने यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर प्रोवाइड कराया है। सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पे आपको 300 सौ एम एम डायमीटर के पेटल डिस्क मिल जाते हैं। ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है। बाइबड़ी का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों एक सौ दस सत्तर आर सत्रह के आपको ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं। आर सत्रह मतलब कि आपको रेडियल टायर मिल जाता है। एम आर एफ कंपनी के आप टायर देख सकते हो, ब्लैक कलर का आपको एलॉय दिया गया है और 110 एम एम चौड़ी आपको इसके फ्रंट में टायर मिल जाती है। बाकी दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का व्यू देख सकते हो। एक सौ बासठ दशमलव पाँच के जी की आपको कर्व वेट दी गई है। व्हील बेस आपको तेरह सौ चौवन एम एम के मिल जाते हैं। फ्यूल टैंक की ओर चले तो काउल पे यहाँ पे आप देख सकते हो मोटे मोटे अक्षर में आपको Duke 250 का आपको स्टिकर वर्क दिया गया ऑरेंज और येलो कलर के साथ में। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो हल्का सा यहाँ पे आपको कांटा जैसा वर्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों फ्यूल टैंक पे यहाँ पे आप देख सकते हो केटीएम की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। ये आपको फुल मेटल बॉडी के साथ दिया गया है। 15 लीटर की कैपेसिटी दी गई है। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो ई ट्वेंटी का आपको स्टिकर वर्क मिल जाता है, जैसा कि बिल्कुल लेटेस्ट वाला मॉडल है। और ये आपको फाइबर बॉडी का देखने को मिल जाता है। सेल्फ स्टार्ट की यहाँ पे आप स्विच देख सकते हो, ऊपर में आपको इंजन किल का स्विच दिया गया है। कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको ब्लैक कलर के वारंट दिए गए हैं। ब्रेक लीवर यहाँ पे आप देख सकते हो। दूसरी ओर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो क्लच आपको काफ़ी लाइट मिल जाता है, स्लीपर क्लच दिए गए हैं। हजार्ड की यहाँ पे आप स्विच देख सकते हो और कंसोल को सेट रिसेट करने के लिए यहाँ पे आपको चार बटन दिया गया है, जिससे कि आप कंसोल को सेट रिसेट कर सकते हो। नीचे में आपको टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आपको हॉर्न की स्विच दी गई है। नेक्स्ट अगर इसके बात करें कंसोल की तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल्ली डिजिटल वाले आपको मीटर कंसोल दिए गए हैं। गियर न्यूट्रल की वार्निंग देख सकते हो, एबीएस का लाइट दिया गया है, चेक इंजन की लाइट और यहाँ पे आपको ऑयल इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों डिजिटली यहाँ पे आपको शो हो जाता है।
गियर शिफ्ट इंडिकेटर आप देख सकते हो, आरपीएम मीटर दिया गया है, स्पीडोमीटर देख सकते हो, काफ़ी मोटे मोटे अक्षर में आपको मिल जाता है। फ्यूल गज देख सकते हो, डेट देख सकते हो, टाइम आपको देखने को मिल जाता है। रियल टाइम Mileage इंडिकेटर भी आपको इस बाइक में दी गई है। इसके अलावा आप ट्रिप ए ट्रिप बी देख सकते हो, ओडोमीटर आपको दिया गया है। इंजन टेम्परेचर भी यहाँ पे आप देख सकते हो, रेंज आपको देखने को मिल जाता है, बैटरी की वोल्टेज भी यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों सर्विस कितने किलोमीटर पर करानी है, सर्विस रिमाइंडर आपको मिल जाता है, नेविगेशन मिल जाता है, टाइम लैप्स आपको मिल जाती है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ ये बाइक आती है, आप अपने फ़ोन से इस बाइक को कनेक्ट कर सकते हो, call alert, miss call alert, SMS alert जैसे फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। बाकी दोस्तों कंपनी ने इस बाइक में आपको क्विक शिफ्टर भी प्रोवाइड कराया है। नेक्स्ट अगर बात करें इसके सीट कंफर्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लिट सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन कुछ ज़्यादा सॉफ्ट आपको नहीं मिलता, 800 mm की आपको सीट हाइट दी गई है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्लिट वाले आपको ग्रैब हैंडल दिए गए मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ में। और सीट कॉल पे यहाँ पे आप देख सकते हो कास्ट एल्युमिनियम का यहाँ पे आपको यूज़ किया गया है। ब्लैक पियानो फिनिश यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसके रेयर में यहाँ पे आपको डब्ल्यू पी एपेक्स वाले यहाँ पे आपको मोनोशॉक वाले सस्पेंशन दिए गए हैं, जिसे कि आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो। रेयर ब्रेक वाइल यहाँ पे आपको दिया गया है। राइडर का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो, ब्रेक लीवर यहाँ पे आपको दिया गया है और अंडर वैली एग्जॉस्ट इस बाइक में आपको दिए गए हैं। एल सी फोर सी यहाँ पे आपको इंजन पे ब्रांडिंग मिल जाती है, इंजन ऑयल क्वालिटी को यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो। इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आपको दिया गया है, कैटलिटिक कन्वर्टर यहाँ पे आप इसका देख सकते हो और यहाँ पे आप इसका इंजन ऑयल फिल्टर लगाने की जगह देख सकते हो। इसके साथ साथ इसके इंजन को ठंडा रखने के लिए यहाँ पे आपको कर्व रेडिएटर कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, ऑक्सीजन सेंसर यहाँ पे आप देख सकते हो और 176 सीसी का काफ़ी हाई आपको ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक में आपको दिया गया है। तो चलिए फाइनली अब बात करें इसके पावर और टॉर्क की। तो दोस्तों इस बाइक में आपको मिलता है two forty nine decimal zero seven C C का single cylinder liquid cooled F I engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 31 पी एस का 9250 आरपीएम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 25 एन एम का 7250 आरपीएम पे। 6 स्पीड का आपको इस बाइक में गियर बॉक्स मिल जाता है। और अगर Mileage की बात करें जो कि आपके चलाने पे डिपेंड करती है, फिर भी दोस्तों अगर आप इस बाइक को अच्छे से चलाते हो तो ये बाइक आसानी से आपको 30 के एम पी एल के आसपास का Mileage निकाल करके दे देगी और 155 किलोमीटर पर आवर के आसपास का आपको top Speed इस बाइक में आपको देखने को मिल जाता है। स्लीपर असिस्ट क्लच इस बाइक में आपको दिया गया है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको दिया गया है। टी शेप के काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको एलईडी वाले टेल लाइट दिए गए हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको एलईडी वाले ब्लिंकर्स देखने को मिल जाते हैं विथ हजार्ड स्विच के साथ में।
यहाँ पे आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो, नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आपको जगह दी गई है और नंबर प्लेट के लिए एक छोटा सा लाइट भी आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप इसका मड फ्लैप देख सकते हो जो कि काफ़ी वाइड आपको देखने को मिलता है। रेयर वाले टायर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो one fifty sixty R seventeen का यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। आर सेवेंटीन मतलब कि आपको रेडियल टायर दिया गया है, एम आर एफ कंपनी की टायर देख सकते हो और सेवनटीन इंचेस का यहाँ पे आपको एलॉय दिया गया है। सेफ्टी की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दो सौ तीस एम एम डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है, ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है। 150 एम एम की काफ़ी वाइड यहाँ पे आपको रेयर में टायर की पैटर्न दी गई है। दूसरी ओर चले दोस्तों तो इस साइड से भी यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिलता है। ओपन चैन सेट कवरिंग के साथ ये बाइक आती है और लेडी पिलियन सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा आपको साड़ी गार्ड मिल जाता है। राइडर का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो, सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। और इस बाइक में आपको स्लीपर असिस्ट क्लच भी मिल जाता है, साइड स्टैंड कटअप जैसे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों इस बाइक में आपको सेंटर स्टैंड नहीं मिलता है। तो चलिए फाइनली अब बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही वो है दो लाख चालीस हज़ार छः सौ छियालीस रुपीज़ और इसकी ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है दो लाख चौरासी हज़ार चार सौ अठासी रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Tirhut KTM Maripur Muzaffarpur स्थित शोरूम में। यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, केटीएम के किसी बाइक का आप टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। अगर आप भी अपने सिटी के On Road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you video के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर।